विशाल और आप देख रहे हैं Chhote Vishal Tech में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज फिर मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आ गया हूं। तो दोस्तों आज की वीडियो ये है कि आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप अपने फ़ोन से कोटक महिंद्रा बैंक का अकाउंट जीरो बैलेंस का कैसे ओपन कर सकते हैं। तो चलिए बने रहिए वीडियो पे। वीडियो पे नए हैं तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और वीडियो को कर देना लाइक। और तो चलिए डालना है कोटक महिंद्रा, ठीक है। कोटक महिंद्रा डालते ही आपको कोटक महिंद्रा डालते ही आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना नीचे। स्क्रॉल करते ही आपको यहाँ पे दिखेगा अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे नंबर डालना है, एरिया पिन डालना है जो आपका एरिया पिन लगे। के बाद में कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखेगा आपको। यहाँ पे पैन नंबर डाल देना है, प्रोसीड नाउ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे प्रोसीड पे ओके करने के बाद में आपको यहाँ पे ओटीपी प्राप्त होगा। ओटीपी इसमें डाल देना है आपको two seven zero six one five, ठीक है। कुछ इस प्रकार से देखिए मेरा जो कि मेरी आ, मेरा वो अकाउंट नंबर वो आ गया है। और यहाँ पे आपको डालना है कि आप क्या करते हैं, स्टूडेंट हैं, होम मेकर हैं, बिजनेस है, फार्मर है, प्रोफेशनल हैं, एम्प्लॉयड हैं। तो मैं यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड डाल देता हूँ। सेल्फ एम्प्लॉयड डालने के बाद में आपको मंथली वो साल की और डालनी है, सिंगल है, मैरिड हूँ, तो यहाँ पे फादर्स नेम डाल देना है। फादर्स नेम डालने के बाद में आप प्रोसीड कर देना है, बिल्कुल सेम पड़ेगा। प्रोसीड करने के बाद में आपको यहाँ पे जो यहाँ पे हाउस नंबर, दूसरा नंबर, लैंडमार्क और पिन कोड प्रोसीड करने के बाद में आपको यहाँ पे तो आपको यहाँ पे जैसे कि हाउस नंबर डाल देना है, दूसरा नंबर हाउस नंबर डालना है और यहाँ पे फिर से सेकंड पे हाउस नंबर डाल देना है, सेकंड लाइन पे, और लैंडमार्क डाल देना जो आपकी नियर बाई जो भी हो, और यहाँ पे पिन कोड डाल देना है। पिन कोड डालने के बाद में यहाँ पे प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद में आपको एक आधा कॉल आएगा वेरिफिकेशन का। वेरिफिकेशन तो जैसे कि हो गया, ठीक है। वेरिफिकेशन होते ही आपको के वाई सी हो गई संपूर्ण, और के वाई सी, ठीक है। यहाँ पे सेम एड्रेस रहना है आपका, सेम यहाँ पे मीटिंग एड्रेस फुल, ठीक है। के वाई सी पे ओके कर देना, यहाँ पे ओके हो जाएगा। और यहाँ पे अगर अपना अपना एड्रेस चेंज करना चाहते हैं, अगर चेंज आपका आधार कार्ड में दूसरा है, यहाँ पे दूसरा है, तो कोई बात नहीं, आप यहाँ से प्रोसीड कर सकते हैं। तो ये आपका खाता खुल जाएगा। तो I hope दोस्तों आपको इसमें एटीएम भी मिल जाएगा, पैन कार्ड भी मिल जाए, वो ATM pass chequebook passbook सभी चीज़ें ऑपरेट हो जाएगी। ये होम ब्रांच हो गई, आप कहीं से भी ऑपरेट कर सकते हैं। और इसी तरीके से मैं आपके लिए वीडियो लाता रहूँगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोग कमेंट ज़रूर करना, और कमेंट नहीं करते हो आप लोग। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।